जे सर जोगों ने जहली हैं इतनी दिक्टों का सामना किया है अगर आज वाके ही केंदर शासित सरकार जो है और पलिसमन आयोग जो है रियल सेंस में जस्टिस करता है तो मैं समझता हूं कि वो जस्टिस तब ही होगा जब जम्मो खिते की सीटें जो है वो बढ़ेंगी और मैं यह इ करता है वो सारे पैरमीटर्स और क्राइटीरिया और उसी तर्श पे हम चाहते हैं कि जो बिछले इतने दशकों से साथ दशकों से ज्यादा से जो जम्मो के लोग जो है वो अपने आप में बेदभाव महसूस करते हैं सोतेला वेवार जो है सरकारों दवारा रहा है उसको ए पैरिसी मनायोग से हमें बहुत सारी उमीदे हैं और काफी लंबे समय से जो हमारी पहाडी बेल्ट है वो रायनित्रिक जो है वो बेदभाव का शिकार रही है और मैं अपने शेतर की बात करूं जिसका मैं जिसको मैं रेप्रेजेंट करता हूँ पंचारी महंगरी को डिस्य परिनाम देखेंगे तो शायद रहा है कि हमारे जो पहाडी शेत्र है वो पिकास की दोड़ में बहुत पिछड़ गया है अब क्यूंकि परिसीमन जोग बैठा है केंदर सरकार सीधा उसको देख रही है और माननी हमारे जो अपरा जेबाल महोते हैं वही बड़ी तेजी से इस प्रेटन के मुद्धे पर जमोकुषभी सरकार ने काफी कुछ किया है टूरिस्ट बिलेज की स्थापना उसकी शिरुवाद करना एक बहुत अच्छी पहल थी माननी अलजी साब की लेकिन अब जरूरी है कि उसको हम थोड़ा सा आगे लेके जाएं और देखें कि प्रेटन के मुद्धे पर जमोकुषमीर का विजन है जो हमारा पंचाहितिराज का विजन है तो हम उसको रियल सेंस में रियलाइज कर सकें और इसके लिए सबसे मैं वहीं वापिस आता हूँ कि एक अलग विदानसवा हलका पंचारी मौंगरी के लिए और उसके साथ-साथ पुरे जमो हिते के लिए जो है वो पॉलिटिकल तोर पर जो है वो जस्टिस देना ये बहुत बड़ी शुरुआत होगी बहुत बहुत अन्यवाद